Okay, so finally last problem का जो लास्ट पार्ट था उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। तो पहले तो प्रॉब्लम डिस्क्राइब कर देता हूँ कि प्रॉब्लम है क्या। आ, ये सिस्टम है आपका एक मूविंग सिस्टम, कार्ट है आपकी कैपिटल एम मास की, जो कि बी नॉट वेलोसिटी से आ, जो कि कांस्टेंट है वो मूव कर रहा है। और इसी कार्ट से एक अटैच्ड स्प्रिंग है और इस स्प्रिंग से अटैच्ड आपके स्मॉल मास एम है जो कि इस स्प्रिंग सिस्टम के साथ बाउंड है। ओके, तो उन्होंने इनिशियली कंडीशन दी है कि आपकी ये जो एक मूविंग वाला फ्रेम था और एक स्टेशनरी फ्रेम जो है, इन दोनों के origin at time t equal to zero पर कोइंसाइड कर रहे थे, बट आफ्टर टी टाइम के बाद ये कार्ट बी नॉट वेलोसिटी से आगे बढ़ा। एट पर्टिकुलर टाइम टी पर उन्होंने देखा कि इस मास एम का जो कोऑर्डिनेट है, एक्स कोऑर्डिनेट, वो है आपका ओ से लेके पी तक का डिस्टेंस एक्स है। मतलब इस कोऑर्डिनेट सिस्टम का जो एक्स कोऑर्डिनेट है इस स्मॉल एम मास के लिए वो क्या है, एक्स है। उसी प्रकार इस मूविंग अगर फ्रेम की बात करूं, अगर उसके लिए देखा जाए तो एक्स प्राइम है, राइट। इसको दूसरी बात में हम लोग समझेंगे आगे चल के। नेक्स्ट चीज़ गिवन है कि भाई जो स्प्रिंग है ना, इसकी जो नेचुरल लेंथ है वो है आपकी एल नॉट गिवन है। ओके, सो आपको फाइंड आउट करनी है इस सिस्टम के लिए Lagrangian equation of motion and Hamiltonian. लेकिन अब की बार आपको एक्स प्राइम को जनरलाइज कोऑर्डिनेट मानकर चलना है। इसके पहले वाले पार्ट में हम लोगों ने एक्स को जनरल कोऑर्डिनेट माना था, बट हम लोग यहाँ पर अब एक्स प्राइम को हमको जनरल कोऑर्डिनेट मानना है। सो अगर मैं आपसे यहाँ पर पूछूँ एक चीज़ कि यहाँ पे जनरल कोऑर्डिनेट कौन कौन से हैं, जनरल कोऑर्डिनेट का मतलब ये है कि इस सिस्टम को डिफाइन करने के लिए जो एसेंशियल कोऑर्डिनेट्स हैं वो क्या-क्या हो सकते हैं। तो अगर मैं इस फ्रेम से देखूं तो वो हो सकता है एक्स, और अगर इस फ्रेम से देखूं तो वो हो सकता है एक्स प्राइम। मतलब मेरे पास कितने जनरल कोऑर्डिनेट है, टू है। वो डिपेंड करता है कि हम लोग कौन से फ्रेम से देखना चाह रहे हैं। नेक्स्ट थिंग, यहाँ पर अगर मैं कंस्टेंट रिलेशन की बात करूं तो कंस्टेंट रिलेशन अगर मैं सेटअप करना चाहूँ इन दोनों कोऑर्डिनेट के बीच, तो कुछ इस तरीके से मैं सेटअप कर सकता हूं, जो कि है x equal to x prime plus B naught t. So अगर कंस्टेंट इक्वेशन मेरे पास है तब मैं यहाँ पर डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात करूँ तो कितनी निकल के आती है, जो कि मैंने लेक्चर में फॉर्मूला बताया था कि डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होती है, number of coordinates minus number of constraints. तो यहाँ पर जो हमारे कोऑर्डिनेट्स थे वो थे हमारे टू, और कंस्ट्रेंट अगर लगा देता हूँ तो बचता है डिग्री ऑफ फ्रीडम वन। तो अब आपको समझ में आ गया होगा किसकी सिस्टम की डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या है, वन है। अब वो डिपेंड करता है कि आप लोग किस फ्रेम से देखना चाहते हो।
सो यहाँ पर हम लोग कंसीडर करते हैं general coordinate x prime. Okay, so सबसे पहले लैग्रांजियन लिखने के लिए मेरे को दो चीज़ें पता होनी चाहिए, एक होनी चाहिए काइनेटिक एनर्जी और दूसरा टर्म पता होना चाहिए पोटेंशियल एनर्जी। तो इस सिस्टम के लिए हम लोग सबसे पहले काइनेटिक एनर्जी लिखेंगे। अब काइनेटिक एनर्जी लिखनी है हमको एक्स प्राइम को जनरल कोऑर्डिनेट मानकर। सो अगर ये मास स्मॉल एम इस स्प्रिंग से अटैच्ड है और ये जो स्प्रिंग मास सिस्टम है वो बी नॉट वेलोसिटी से मूव कर रहा है, तो ऐसे सिस्टम के लिए अगर मैं काइनेटिक एनर्जी लिखना चाहूँ तो कुछ मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, हाफ एम बी स्क्वायर। अब यहाँ पर बी स्क्वायर का मतलब ये है कि इस स्मॉल एम की जो वेलोसिटी है वो कितनी है। सो यहाँ पर जो स्प्रिंग की, स्प्रिंग से अटैच्ड मास की जो वेलोसिटी होगी वो होगी x naught x dot prime plus B naught, right. Generally हम लोग क्या लिखते हैं, one by two M x square. अब यहाँ पर एक्स डॉट स्क्वायर, सॉरी, अब एक्स डॉट को मैं रिप्लेस करूँगा इस कंस्टेंट रिलेशन से, तो वो हो जाएगा कुछ इस तरीके का, राइट। और मैं यहाँ पे पुट कर दूंगा तो मेरा जो काइनेटिक एनर्जी है वो किस फॉर्म में आ जाएगी, एक्स प्राइम के फॉर्म में आ जाएगी। तो यहाँ पर मैंने वही लिखा है कि इस स्मॉल मास के लिए जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो होगी one by two M x dot prime plus B naught square, right. ये हो गई काइनेटिक एनर्जी। अब अगर मैं बात करूं दूसरे मास की, इसकी बात, इसकी बात कर रहे हैं, तो हम लोग क्या कर रहे हैं कि यहाँ पर हम लोग ऑब्जर्वेशन इस वाले फ्रेम से कर रहे हैं, तो ये इसके रिस्पेक्ट में, इस ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में ये कार्ट हमारी रुकी हुई है, तो इस मास एम की काइनेटिक एनर्जी यहाँ पे हम लोग कंसिडर नहीं कर रहे हैं। नाउ अब बात करते हैं हम लोग पोटेंशियल एनर्जी की। पोटेंशियल एनर्जी क्या है, इसमें हम लोग देख पा रहे हैं कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक ही पोटेंशियल एनर्जी है। ये मास जो है हमें वो सिर्फ और सिर्फ इस तरीके से हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल मोशन कर सकता है, और हॉरिजॉन्टल मोशन की वजह से इस स्प्रिंग में एक स्टोर एनर्जी होगी जिसको बोलते हैं स्प्रिंग एनर्जी, राइट। सो ऐसी स्प्रिंग एनर्जी को हम लोग कुछ इस तरीके से डिफाइन करते हैं कि हाफ के और ब्रैकेट में लिखते हैं एलोंगेशन या कंप्रेशन का स्क्वायर। सो आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर इस स्प्रिंग में ड्यू टू दिस मोशन यहाँ पर एलोंगेशन भी हो सकता है और कंप्रेशन भी हो सकता है। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ सिंपली क्या, कंप्रेशन। सो इनिशियली हमारा एल नॉट था, फाइनल हमारा एक्स प्राइम है, तो कितना कंप्रेस्ड हुआ वो लेंथ मैंने यहाँ पर पुट कर दी है। सो ये हो गई हमारी potential energy stored in that spring. अब काइनेटिक एनर्जी मालूम है और पोटेंशियल एनर्जी मालूम है, तो ऐसे सिस्टम के लिए हम लोग लैग्रांजियन क्या करते हैं, सिंपली इन दोनों का डिफरेंस लेते हैं। तो लैग्रांजियन हम लोग कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं। सो लैग्रांजियन हमारा निकल के आ जाएगा हाफ एम, ये काइनेटिक एनर्जी वाला पार्ट और ये पोटेंशियल एनर्जी वाला पार्ट।
सो ये तो हो गया हमारा क्या, लैग्रांजियन। नाउ अब हमारे पास लैग्रांजियन है तो अगर इक्वेशन ऑफ मोशन फाइंड आउट करनी है तो हम लोग किस फॉर्मूला का, किस इक्वेशन का यूज करते हैं, यूलर लैग्रांजियन इक्वेशन। तो यूलर लैग्रांजियन इक्वेशन के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर देख सकते हो कि जनरल कोऑर्डिनेट क्या लेना है हमको, एक्स प्राइम। तो एक्स प्राइम के रिस्पेक्ट में ये इक्वेशन लिखेंगे। अब हमको पहले तो ये फाइंड आउट करना है, देन इसके बाद हम लोग ये टर्म फाइंड आउट करेंगे और साथ ही साथ ये वाला भी। तो अब आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि del L upon del x dot prime करना है, तो इस वाले इक्वेशन को एक्स डॉट प्राइम के रिस्पेक्ट हम लोग क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे, वो भी पार्शली। तो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारे पास कुछ इस तरीके का टर्म आएगा, हाफ एम, यहाँ से टू आगे आएगा तो ये आ जाएगा, फिर इसके बाद इसका होगा तो वन हो जाएगा, राइट। तो ये सिंपल डिफ्रेंशिएशन है, आप लोग कर लेंगे। ये माइनस वाला टर्म यहाँ पे हमने फिर से किया कि partial differentiation with respect to x prime. तो इसमें आप देख सकते हो कि ये वाला जो टर्म है वो इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स प्राइम है, तो इसका तो आ जाएगा जीरो, बट इसका हो जाएगा हमारा डिफ्रेंशिएशन, वो भी किस तरीके से कि टू फैक्टर आगे आएगा। सिंपली वही एक्स स्क्वायर वाला डिफ्रेंशिएशन हम लोग करते हैं, वैसे ही हम लोग यहाँ पर करेंगे। सो जब आप लोग ये चीज़ें करोगे और थोड़ा सा सिंप्लीफाई करोगे तो आपके सामने इक्वेशन ऑफ मोशन निकल के आएगी लाइक दिस। ओके, सो ये हमारी इक्वेशन ऑफ मोशन निकल के आ गई। अब यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो कि जो इक्वेशन ऑफ मोशन आया है ना, वो हमारा कुछ इस तरीके से आया है कि जो हमारा एसेलरेशन है वो माइनस एक्स प्राइम पे या फिर माइनस एक्स कोऑर्डिनेट पे डिपेंडेंट है। तो आप जानते होंगे कि जब हमारा फोर्स माइनस एक्स पे डिपेंडेंट होता है तो इसको बोलते हैं एस एच एम, राइट। तो यहाँ पर भी वही चीज़ है कि आप देख पा रहे होंगे कि इस अगर मास की एम की बात करूँ तो ये क्या करेगा, सिंपल हार्मोनिक मोशन। तो आप यहाँ से भी वेरीफाई कर सकते हो कि ये हमारा क्या है, सिंपल हार्मोनिक मोशन है, right. Now equation of motion हमारी निकल गई। अब हमको निकालना है हैमिल्टोनियन। हैमिल्टोनियन निकालने के लिए मेरे को पता होना चाहिए जनरलाइज्ड मोमेंटम। अब जनरल मोमेंटम का डेफिनेशन क्या होती है लैग्रांजियन के टर्म्स में, ये, राइट। सो यहाँ पर हम लोग जनरल मोमेंटम निकालेंगे with the help of Lagrangian, जो कि निकल के आता है ये। अब यहाँ से मेरे को एक्स डॉट प्राइम की वैल्यू निकालनी है और यहाँ पर सिस्टम में पुट करनी है, तो वही आपको यहाँ पर प्रोसीजर करना है फॉलो। तो यहाँ पर एक्स डॉट की जगह यहाँ पर ये वैल्यू पुट की, और वैसे ही लैग्रांजियन में जहाँ पे भी एक्स डॉट प्राइम था वहाँ पर ये वैल्यू पुट की है। क्यों? क्योंकि जो हमारा एक जो हमारा हैमिल्टोनियन होता है वो होता है function of general coordinate, generalised momentum और टाइम। सो इस तरीके से हमारा हैमिल्टोनियन निकल आएगा फॉर दिस सिस्टम। सो ये आप थोड़ा सा कैलकुलेशन कीजिएगा, फाइनल रिजल्ट आपके सामने ये रहा। तो आई होप कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, बाकी कैलकुलेशन आप लोग कीजिएगा और ऐसे प्रॉब्लम्स जो भी है थोड़ा सा प्रैक्टिस कीजिएगा तो आई थिंक कॉन्सेप्ट और भी ज़्यादा क्लियर होंगे। तो इस तरीके से हमारा ट्यूटोरियल जीरो थ्री थ्री कंप्लीट होता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे क्लासिकल मैकेनिक्स का फोर्थ ट्यूटोरियल। तब तक के लिए बाय एंड अगर वीडियो अच्छी लगती है या फिर पसंद आती है या फिर कॉन्सेप्ट समझ में आता है देन यू कैन लाइक और शेयर भी कर सकते हो। बाकी सब्सक्राइब तभी करना जब आपको लगे कि हाँ ये चीज़ें सही हो रही हैं। बाकी ऑल द बेस्ट।